हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अंजू और आज हम बात करेंगे एक Facial किट के बारे में, जो कि हम सभी लेडीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए क्या होता है ना, हर वक्त तो हम parlour में जाके बैठ नहीं सकते। कई बार हमारे पास टाइम की कमी होती है या कई बार अटेंडम हमारा ऐसा प्रोग्राम बन जाता है कि सपोज़ रात को प्रोग्राम बना और कल सुबह जाना है, तो अब हम रात को तो parlour में जाके नहीं बैठेंगे ना, घर का डिनर और वो सब का काम छोड़ करके, है ना। तो उसके लिए मैं आपको बताती हूँ, ये एक मिनी किट दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये है मेरी जोव्स की mini facial kit, fairness and glow के लिए है ये। इसको मैंने कई बार यूज़ कर लिया है, छोटू सी है और पाँच छः बार मैं इससे Facial कर चुकी हूँ और अभी भी इसमें है, मतलब एक दो बार अभी Facial और हो जाएगा। तो मैं इसको खोल करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये बिल्कुल Asaani से ऐसे करके यहाँ से ओपन हो जाती है। ये देखिए, मैंने इसको ओपन कर दिया है। ये देखिए कितनी छोटी छोटी सी इसके अंदर ट्यूब हैं। और हाँ, सबसे अच्छी बात इसकी यही है कि ये ट्यूब्स में हैं। ये देखिए, मैं दिखाती हूँ आपको ये। तो इससे क्या होता है ना कि हमने यूज़ करा जितनी हमें चाहिए और फिर हमने कैप लगा करके इसको रख दिया। ये देखिए, कैप खोल दीजिए और फिर कैप लगा करके फिर से रख दीजिए। ये देखिए, ये Asaani से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। निकाल लीजिए और फिर ये देखिए, इसके भी ना, और हमें यूज़ करना भी इसको बहुत ज़्यादा आसान रहता है। तो आपको एक बार दिखा देती हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए, तो आपको पता चल जाएगा कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। ये है क्लींजर नंबर वन पे, ये देखिए दिख रहा है ना, सिट्रस एंड ब्लैकबेरी का है ये। और स्टेप वन इस पे लिखा हुआ है और पीछे आप पढ़ेंगे तो सब मेथड भी लिखा हुआ है, ये देखिए। और एक्टिव इंग्रेडिएंट भी इसमें लिखा हुआ है क्या-क्या है। बिल्कुल ही नेचुरल है ये, मेथड यूज़ करने का बताया हुआ है। बस इसको आप खोलिए, है ना, और ये देखिए ऐसे निकाल लीजिए, ये इस तरह से निकाल करके और यूज़ कर लीजिए इसको। और इसको रखना बहुत ही आसान है, इसको रख दीजिए। सेकंड नंबर पे मैं बताती हूँ आपको। ये देखिए, इसको मेरे ख्याल से क्लींजर है, सिर्फ दो तीन मिनट मसाज करना है और फिर क्लीन कर लेना है। फिर ये आता है दूसरा नंबर पे Facial स्क्रब। ये एप्रिकॉट और आलमंड्स का है। इससे क्या है, स्क्रब है, ये हमारे स्किन की सारी डेड स्किन निकाल देता है। इसको भी दो से तीन मिनट करना है, सब लिखा हुआ है इस पर, है ना। फिर नंबर तीन पर आता है, ये देखिए, स्टेप थ्री पे है फेस मसाज क्रीम। तो फेस पे हम इसे ये 10-15 मिनट तक आप मसाज कीजिए, तो जिससे कि ये जो मसाज क्रीम है अंदर तक स्किन में हमारे एब्जॉर्ब हो जाए, है ना। स्किन बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाती है। फिर ये है पैक, क्ले पैक, ये ब्लैकबेरी और लिक्यूरेस का है, तो ये इसमें क्ले से बना हुआ है, तो बहुत अच्छी तरह ये फिक्स हो जाता है। ये हो गया। और नंबर पाँच पर है ये, ये है fairness cream saffron and berry berry की। तो ये लास्ट में हमें लगा लेनी है, उसके बाद फेस वॉश नहीं करना है और नेक्स्ट डे भी हमें फेस पर कोई साबुन नहीं लगाना है। और उसके बाद ग्लो देखिएगा आप कितना अच्छा हमारे फेस पर। तो देखा आपने फ्रेंड्स, कितना आसान है ना घर पे Facial करना, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। और आप भी इस तरीके से कहीं भी शादी में, पार्टी में जाने के लिए मिनटों में चमक जाएंगे, मुश्किल से 15-20 मिनट लगते हैं। और ये हाँ, मैं बताऊं आपको, कुछ मैंने देखा है पैकेट्स में आते हैं, है ना। तो पैकेट्स का क्या है, काटो तो वो आगे से सूखने का रहता है, लेकिन इसमें क्या है ना, आगे से ढक्कन बंद हो गया तो बिल्कुल क्रीम सूखती नहीं है। और मुझे इसे पाँच छः महीने हो गए हैं यूज़ करते हुए, पाँच छः Facial मेरे आराम से हो गए हैं। मैं हर मंथ में कर लेती हूँ, या जब कहीं भी अटेंडम जाना होता है तो भी मैं यूज़ कर लेती हूँ। तो आप भी parlour में जाके पैसा बिल्कुल वेस्ट ना करें। मुझे तो बहुत ज़्यादा वेस्ट लगता है कि ले सिर्फ ये दो चार क्रीम लगाई और मसाज करा, लगा के बैठा दिया पैक लगा करके। इतना तो हम यार ख़ुद भी कर सकते हैं, हम क्यों इतने पैसे वेस्ट करें। पंद्रह सौ से कम आपको कोई parlour में Facial नहीं मिलता, नॉर्मल भी आप कराने जाएंगे, है ना। तो आप भी इस तरीके से अपने पैसे और टाइम की बचत कर सकते हैं। इसको तो क्या है ना, हमने खाना वाना निपटा लिया, रात को फ्री हो गए तो भी हम पंद्रह बीस मिनट अपनी स्किन केयर के लिए निकाल सकते हैं। तो उससे देखिए हमारी स्किन कितनी अच्छी रहती है और हमारे अंदर एक कॉन्फिडेंस भी आता है। तो प्लीज़ अगर ये अपना parlour Facial kit तो आप भी छोटी सी खरीद सकते हैं, और ये बहुत ही कम और भी ब्रांड्स की मिलती हैं। मैंने पहले उसकी वी एल सी सी की भी ले रखी थी, वो ख़त्म हो गई है, लेकिन उसमें पैकेट थे तो मुझे इतना मज़ा नहीं आया। तो आप भी थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान करते हुए लीजिएगा। तो और फोर्टी प्लस के बाद तो हमें ज़रूर करना चाहिए, हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है। जैसे हमारी बॉडी को न्यूट्रिशंस की ज़रूरत रहती है, तो ऐसे ही हमारी स्किन को ग्लो करने के लिए भी इन चीज़ों की ज़रूरत रहती है। ऐसा नहीं है, इंटरनली भी और आउटर भी हमें थोड़ी केयर करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपको अगर अच्छा लगा हो, मेरी जानकारी कुछ काम की लगी हो, तो प्लीज़ कमेंट कर दें, लाइक कर दें एंड शेयर कर दें। Bye bye.